उत्तर प्रदेश के मुरादबाद जनपत के कड़गर थाना इलाके के रामपूर रोड प्रेम आयूर इंटरनेशनल फैक्टरी में अग्यात कारोनों से भेहंगर थाना इलाके के रामपूर प्रेक्टरी के लिए भारी मातरा में मौम रखा हुआ था जिसमें अचानक आग लग गई आग इती भेहंगर थी कि देखते ही देखते आग ने फैक्टरी को चारों तरफ से लप मौम होने के कारण आग बुझने में समय लग रहा है लेकिन फार ब्रिगेट की टीम लगातार आग बुझने का प्रयाज कर रही है फैक्टरी मालिक की माने तो आग से फैक्टरी में काफी नुकसान हुआ है और शोट सर्किट के कारण आग लगी है चारों तरफ आग दिखाई दे रही है जारों तरफ का देख को ने में लगी है उसी किया लिए किस चीछकी फैक्टरी यह वह है जोड़ाओं ने लगा कितना माल आपका जल चुगा आप अनला जैनी तो देखना पड़ेगा समझें आप कितना नक्सान मानते हैं आप क्या इंगी शक्ते दिखते हैं अगले यह रामफो रोड पे मैयोर इंटरनेशनल कोई मोम की फैक्टी है इसमें बतारें की मोम बत्ती बनाने का कारी भी दिया जांगा था जिसमें आग की से इतना हम दो खारी स्केशन हैलेट रोड पे हमारे जंजरोवन के प्राथ थी असुप कुमार नाम की वेक्टी में तूजना दिया फैक्टी में आग लगी ले तकाल हमारे अग्री शमन अधिकारी कटगा दो बोटा खारी जिरे के लेकर के तकाल लवाना हुए क्योंकि आग मूम में लगी थी और काथी काला दुहानी कर ला पर यह देखते हुए हमने जो अन्य गाडियां है क्ष्काल उन्जुग रवना किया गया पांच गाड़ी हमारी लगातार मोके पर कारी कर देगी और जो यह आग है मूम की आग को बिजने में थोड़ा वक्त लगता है क्योंकि इसमें मूम की जो आग की कटेगरी है वो एक क्लास ओफैर की वज़ें भी क्लास ओफैर में और वह उसमें खोड़ा बिजाने में विख लेया विए आगनी इंतरण में है कोई जन्हानी में अच्छे सब दिश्बू दमा का महम उन्द्र भी उपटाई है हाँ जैसे इंड़स्ट्री होती है तो इसमें कहीं ने कहीं कही जानकारी में नहीं आया है कि वह सिलिंडर ओक्सिजन था यह एल्पीज निकाए सब्सक्राइब कितनी गाड़िया काम कर रही है क्योंकि पानी हमको हनुमान मुन्तों के परके लाना तड़ रहा है और बड़ी आज है तो जैसे गाड़ी कटम पानी कटम होता है तो इसके संबंद में अभी हम आग बुजा रहे हैं इसके बारे में कुछ कहना अभी हमारा मतलब परतम दरिश्टा नहीं बन पाता अभी आ क्या पर बहुत सम्मों तो हो सक्थिए